Hello friends, welcome है आपका हमारे इस Technical Mahtab YouTube channel में और मैं हूं आपका दोस्त महताब आलम। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अभी कोरोना वायरस की वजह से पूरे देश भर में लॉकडाउन चल रहा है और इस लॉकडाउन में स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ और जितनी भी कंपनीज है वो सारी की सारी कंपनीज बंद है। ऐसे में कंपनीज अपने कर्मचारियों को घर से काम करने का आदेश दिया है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि घर से काम करे तो कैसे करे। जाहिर सी बात है अभी लॉकडाउन चल रहा है और बहुत से कामों में मीटिंग्स करनी होती है, तो लोग घर से बाहर निकलेंगे नहीं, ऑफिस जाएंगे नहीं, तो मीटिंग्स कैसे होगी। तो ऐसे में एक ऐप की मदद ली जा रही है जिसका नाम है जूम। ये ऐप कितना ज़्यादा खतरनाक है इसका आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। तो आज के इस वीडियो में हम इसी का खुलासा करने वाले हैं। तो बिना वक्त ज़ाया किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक बात कहना चाहूंगा कि अभी लॉकडाउन चल रहा है कोरोना वायरस की वजह से। अगर आप जानना चाहते हैं कि कोरोना वायरस क्या है, ये कितने टाइप्स के होते हैं, इसकी शुरुआत कब हुई थी और ये काम कैसे करता है, ये वायरस लोगों में कैसे फैलता है और इससे बचे कैसे, और सबसे अहम सवाल ये कि इसकी वैक्सीन कब बनेगी, वैक्सीन बनने में क्या-क्या प्रोसेस है, वो सारी की सारी चीज़ें मैंने अपने वीडियो में बताई हैं। तो ये वीडियो देखने के बाद इस वीडियो के जाके ज़रूर देखें, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। खैर, अब हम उसी टॉपिक पे आते हैं। दोस्तों, जूम एक वीडियो कॉलिंग ऐप है। इसकी स्थापना 21 अप्रैल 2011 में हुई थी, यानी कि आज से तकरीबन 9 साल पहले। इस ऐप का हेडक्वार्टर यूएस के कैलिफोर्निया में है। इस ऐप को एरिक युआन द्वारा स्थापित किया गया था। अगर आप प्ले स्टोर पर जाकर चेक करेंगे तो आप पाएंगे कि इस ऐप की 100 मिलियन प्लस डाउनलोड्स हैं और इसकी रेटिंग भी काफ़ी अच्छी है। इस ऐप की खासियत यह है कि लगभग 100 लोग एक साथ इकट्ठे हो सकते हैं, यानी वीडियो कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं। इसलिए ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, मीटिंग्स हो रही हैं। इनफैक्ट कई लोगों ने तो बर्थडे पार्टी सेलिब्रेट भी कर लिया है। लेकिन एक बात से लोग बेखबर हैं कि ये कितना ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। साइबर एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये साइबर फ्रॉड का जरिया बन सकता है और आरोप ये लगा है कि ये फेसबुक के साथ डेटा शेयर कर रहा है। साइबर सिक्योरिटी के लिए भारत में एक नोडल एजेंसी है जिसका नाम है CERT-IN, यानी computer emergency response team of India. इस एजेंसी ने एक चेतावनी दी है कि अगर इस ऐप का सावधानी से इस्तेमाल नहीं किया गया तो साइबर अटैक का जरिया बन सकता है, जिसमें यूजर्स की सेंसिटिव इंफॉर्मेशन लीक हो सकती है। तो अब सवाल ये उठता है कि इससे बचे कैसे। इससे बचने के लिए इस एप्लीकेशन को समय-समय पर अपडेट करते रहें और पासवर्ड को हमेशा चेंज करते रहें। और याद रखें, पासवर्ड जब भी डालें तो हमेशा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करके ही डालें। लेकिन फिर भी दोस्तों, इस ऐप को यूज़ करने के लिए मैं आपको ज़रा सा भी रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि इस ऐप में सिक्योरिटी इशूज़ हैं, सिक्योरिटी बग्स हैं। मैं आपको एक इजी एग्जांपल देकर समझाने की कोशिश करता हूं। जैसे व्हाट्सएप है, तो व्हाट्सएप क्या है? End to end encryption system है। जैसे हम किसी को मैसेज भेजते हैं तो वो मैसेज इनक्रिप्टेड होता है, लॉक्ड होता है, यानी कि बीच में उस मैसेज को कोई नहीं पढ़ सकता है। और जो वीडियो कॉलिंग होती है उसमें भी यही चीज़ है, बीच में कोई भी उस वीडियो कॉलिंग को इंटरफेरेंस नहीं कर सकता है, बीच में कोई भी बात नहीं सुन सकता है। तो ये है व्हाट्सएप की सिक्योरिटी। और अगर हम जूम की बात करें तो जूम कहता है कि हमारा मैसेज के लिए end to end encryption system है, लेकिन वीडियो कॉलिंग के लिए नहीं। दोस्तों, एक न्यूज़ सामने आई थी कि Zoom app पर ऑनलाइन क्लासेस चल रहे थे, बच्चे लोग पढ़ाई कर रहे थे और अचानक से एक नंगा पुंगा आदमी वीडियो कॉन्फ्रेंस में आ गया। ऐसे में बच्चों के दिमाग पर बहुत बुरा असर पड़ सकता है। वो मतलब पढ़ाई के टाइम में ये सब मतलब कितना गंदा लगेगा। और ये एक बार नहीं बल्कि कई बार हुआ है। इनफैक्ट कई लोगों की पर्सनल वीडियो कॉलिंग इंटरनेट पे देखने को मिली है, जिसमें लोग पर्सनल बातें कर रहे थे। आपको बता दें कि 5 लाख से ज़्यादा अकाउंट्स हैक हो चुके हैं और डार्क वेब पर बेचे जा रहे हैं। अगर आप नहीं जानते हैं कि डार्क वेब क्या होता है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ, इस वीडियो से रिलेटेड मैंने एक और वीडियो बनाई है जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रू कॉलर के बारे में है। ट्रू कॉलर के ऊपर मैंने पूरी एक केस स्टडी बनाई है और मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कोरोना वायरस वाली जो वीडियो है वो देखने के लिए। तो ये वीडियो देखने के बाद इन दोनों वीडियोस को जाके ज़रूर देखें, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। खैर, अगर मैं पर्सनल ओपिनियन की बात करूं तो इस एप्लीकेशन को यूज़ मत कीजिए, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि किसी भी कीमत पे आपका नुकसान हो, क्योंकि आप सभी मेरे Technical Mahtab फैमिली का मेंबर हैं और एक मेंबर अपने फैमिली मेंबर का कैसे नुकसान होने दे सकता है। अगर अभी तक आप Technical Mahtab फैमिली के मेंबर नहीं बने हैं तो जल्दी से इस Technical Mahtab YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके फैमिली मेंबर बन जाए और एक मेंबर के हैसियत से इस वीडियो को अपने फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव, जो भी जान पहचान के लोग हैं उन्हें ये शेयर ज़रूर करें। मैं मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।